नमस्कार दोस्तों, इंग्लिस पोर्टल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में हम यूज ओफ मैनी करेंगे इसके अलग-अलग यूज संटेंस में कैसे किया जाते हैं वो करेंगे तो बिना टाइम खरब की शुरू करते हैं आज की वीडियो यूज संटेंस में खाली many यूज होता है तो उसके लिए क्या करते हैं plural noun और plural verb का हम यूज करते हैं many plus plural noun plus plural verb इक्जम्प्ल देखते हैं many boys are waiting for you कि भी m inflammation के बाद boys plural noun है our waiting, are plural helping verb है तो भी many boys are waiting for you कि भी many के बाद plural noun और plural verb का यूज करना है दूसरी बार आता है कि भी many के बाद अगर a और n आर्टिकल लगा मिल जाता है तो क्या करते हैं उसके बाद singular noun और singular verb का यूज करते हैं क्या करते हैं many plus a n plus singular noun plus singular verb example देखते हैं many a man has been arrested इस sentence में many लगा है और many के बाद a man लगा है इसलिए singular helping verb has लगा है तो आप लोगों ने इस बाद का ध्यान रखना है बिल्कुल many के बाद a और n आर्टिकल अगर आ जाते हैं तो आप लोगों ने singular noun और singular verb का यूज करना है नमबर थार्ड पे आता है अगर many से पहले a great या a good लगा मिल जाता है तो आप लोगों को plural noun और plural verb का यूज करना है आप लोगों ने बिल्कुल confused नहीं होना है कि भी many से पहले ए लगा तो आप लोग इस पे singular noun या singular verb यूज करेंगे आपने plural noun और plural verb ही यूज करना है अगर many से पहले a great या a good लगा मिल जाता है एक्जामपल देख लो इसका एक बार a great many girls are going to abroad for higher education यहाँ पे many से पहले एक great लगा हुआ है और girls many के बाद girls plural noun लगी हुई है plural helping verb are going abroad for higher education कहाँ पे abroad जा रहे हैं भी higher education के लिए दूजरे देश जा रहे हैं तो यहाँ आप लोगोंने a great लगा हुआ है many से पहले लेकिन उसके बावजूद आप लोगोंने plural noun और verb इसमें लगाया है तो इस परकार से आप लोगोंने देखा कि many के अलग-अलग use किये जाते हैं अगर वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक करके अपने friends के साथ share कर दीजिएगा और अगर चैनल पे नए आए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजगा क्योंकि हम ऐसे ही छोटी-छोटी मगर मोटी-मोटी बाते लेकर अपने चैनल पे आते रहते हैं तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए thank you very much जै हिन जै भारत